दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो घर में एक एवरेज किचन होती है दस बाय आठ की, जिसका वर्किंग काउंटर एल शेप में होता है, उसके अंदर क्या उसकी प्लेसमेंट प्लानिंग होती है, किस तरह का हार्डवेयर और एसेसरीज उसमें यूज़ करी जाती है, क्या मटेरियल उसमें लगना चाहिए, तो इन सब बातों को हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं कुलदीप शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है MrTechkraft. और दोस्तों आज हम बात करेंगे कि घर में एक एवरेज किचन जो होती है उसका साइज़ दस बाय आठ का होता है और इसमें एक वर्किंग काउंटर जो होता है वो एल शेप होता है। इसी एल शेप वर्किंग काउंटर के अंदर ज़्यादातर लोग ये तो प्लान कर लेते हैं कि हमारी जो घर की किचन है उसके अंदर एक वॉल पे आपका चिमनी सेंटर में लगा सकते हैं, एक वॉल पे आपका सिंक आ जाएगा और जो बची हुई जो वॉल है उसके ऊपर आपका फ्रिज प्लान कर सकते हैं। लेकिन जो कन्फ्यूज़न होती है वो सबसे बड़ी ये होती है कि बास्केट का साइज़ मार्केट में क्या अवेलेबल है, उसे किस तरीके से प्लान करना है, किस तरीके से अपनी किचन का डिज़ाइन भी करना है और अपनी रिक्वायरमेंट को फुलफिल भी। देखिए, जब दस बाय आठ की एक किचन है, मैं आपको एक डिज़ाइन दिखाता हूँ। अगर आप आज के इस डिज़ाइन को देखते हैं तो इसमें अगर आप चिमनी वाली वॉल को देखते हैं तो दोस्तों ये जो चिमनी वाली वॉल है ये दस बाय आठ फुट के किचन के हिसाब से दस फुट की हमारी चिमनी वाली वॉल है और जो आठ फुट है वो हमारी सिंक वाली वॉल है। इसका जो प्लान आप देख रहे हैं इसके अंदर आठ फुट वाली वॉल पे लेफ्ट साइड कॉर्नर में आपका सिंक प्लान किया हुआ है और दस फुट में सेंटर में आपकी चिमनी प्लान की हुई है। और इस थ्री डी के अंदर आपको वो दोनों वॉल एक साथ दिखाई दे रही हैं। इस वॉल के अंदर जैसे हम एंट्री करते हैं किचन के अंदर तो आप देखेंगे कि दो फुट का हमने एक टॉल यूनिट लिया हुआ है, two feet by seven feet का एक टॉल यूनिट, क्योंकि जो आपका माइक्रोवेव होता है उसका साइज़ अप्रॉक्सीमेट टू फीट रहता है। तो अगर आप इसको प्लान करना चाहते हैं एक टॉल यूनिट में तो आपको इस तरीके से two two feet by seven feet का एक टॉल यूनिट प्लान करना होगा। चिमनी की अगर हम बात करते हैं तो चिमनी हमारी टू फीट की होती है, तो उसके नीचे का जो कैबिनेट होता है वो भी हम टू फीट का ही प्लान करते हैं। इसके नीचे हमने तीन ड्रॉर प्लान की हुई है। पहला ड्रॉर रहता है कटलरी के लिए, जिसमें नाइफ, स्पून, फोक्स आपके प्लान किए जाते हैं। इन्हीं तीन ड्रॉर्स में जो सेंटर ड्रॉर है यानी सेकंड ड्रॉर जो है उसके अंदर आपका मसाले का रैक प्लान किया जाता है, जो आठ से दस तरीके के मसाले इसमें प्लान किए जाते हैं जिनकी हाइट चार इंच रहती है। थर्ड ड्रॉर जो हाइट में ज़्यादा होता है इसको हम पल्सेस या राजमा, चना इस टाइप के जो है आइटम्स के लिए यूज़ करते हैं। वन के जी तक का जार इसमें ईजीली प्लान किया जा सकता है। इसके राइट साइड में अगर आप देखते हैं तो जो पहला फर्स्ट डोर होता है वो फर्स्ट डोर होता है आपका चकला बेलन काइंड ऑफ स्टफ के लिए। और इसके नीचे का जो डोर है वो रहता है ग्रेन ट्रॉली, ग्रेन या राइस ट्रॉली। आप इसमें आटा या चावल का कंटेनर ईजीली रख सकते हैं। और लेफ्ट साइड में आपको जो कैबिनेट दिखाया गया है इसके अंदर दो ड्रॉर्स प्लान की गई हैं। इन दोनों ड्रॉर्स को यूटेंसिल बास्केट कहा जाता है, क्योंकि यूटेंसिल्स जो होती हैं उनका साइज़ हमेशा बड़ा रहता है, जैसे कुकर, पतीला, भगोना। और किचन में ये हमेशा साइज़ और क्वांटिटी दोनों में ही ज़्यादा होते हैं, तो इसीलिए किचन के अंदर ये मिनिमम चार तो आपको प्लान करनी ही पड़ेगी। जैसे आप देखेंगे सिंक के बराबर में भी हमने दो ड्रॉर प्लान किए हुए हैं, ये भी यूटेंसिल बास्केट हैं। और चिमनी में होब के साथ में जो लेफ्ट साइड में प्लान किया हुआ है ये भी आपके यूटेंसिल बास्केट है।
और इन दोनों के बीच में जो एक शटर आप देख रहे हैं कॉर्नर का यूनिट, इसके अंदर आपका मैजिक कॉर्नर या एस क्राउजल प्लान किया जा सकता है, जिससे कि आप अपने कॉर्नर को अच्छी तरीके से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। और बात करते हैं सिंक की, तो सिंक के अंदर आपका आ जाता है डस्टबिन और डिटर्जेंट रैक। तो दोस्तों ये जो बास्केट हैं ये एक एवरेज किचन के अंदर हमेशा ज़रूरत रहती है। इसके अलावा अगर हम टॉप कैबिनेट्स में प्लान करते हैं तो टॉप कैबिनेट में सिंक के ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपका एक डिश रैक आता है जो प्लेट कटोरी ग्लासेस के लिए यूज़ करा जाता है। तो जो ड्रॉर्स होती हैं वो ज़्यादातर सब नीचे के लिए प्लान की जा सकती हैं और जो टॉप कैबिनेट होता है उसके अंदर सिर्फ एक आपका डिश रैक ही होता है जिसमें प्लान किया जाता है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपको दो ग्लास के यूनिट्स नज़र आएंगे जिसमें आपका क्रॉकरी प्लान किया जाएगा। चिमनी के लेफ्ट राइट साइड में भी दो ग्लास के यूनिट्स दिए हुए हैं, ऊपर सॉलिड और नीचे ग्लास। इनको आप अलग-अलग हाइड्रोलिक पिस्टन के थ्रू भी ऑपरेट कर सकते हैं और आप चाहें तो ये दोनों शटर एक साथ आपका बाईफोल्ड फिटिंग जो आती है उसके साथ भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपके पूरा कैबिनेट एक साथ आपको दिखाई देगा, उसके अंदर क्या सामान कहाँ किस तरीके से रखा हुआ है। इसके अंदर एक डिवाइडर भी आएगा जो ग्लास शेल्फ लगाई जाती है उसके अंदर विद लाइट इफेक्ट। एक आप ओपन कैबिनेट भी देखेंगे येलो कलर का, इसके अंदर आपका जो हैंडी सामान है जो बिल्कुल सामने ही रखा जाता है और इजीली उसको यूज़ करना है तो उसके लिए आपका ये ओपन कैबिनेट भी। तो दोस्तों आपने देखा कि जैसे थ्री डी प्लान और टॉप प्लान के अंदर आपको एक दस बाई आठ की किचन हमने डिज़ाइन करके दिखाई है। अब बात आती है जो इसकी बास्केट्स होती हैं वो आपका डेढ़ फुट और दो फुट, वैसे तो साइज़ और भी अवेलेबल रहते हैं, लेकिन अगर हम स्टैंडर्ड साइज़ की बात की स्टैंडर्ड साइज़ की बास्केट की बात करते हैं तो मार्केट के अंदर डेढ़ फुट और दो फुट की बास्केट्स ईजिली अवेलेबल रहती है। और दस बाय आठ की किचन के अंदर भी अगर आप देखेंगे और प्लानिंग में लेके चलेंगे तो आपको दो फुट का साइज़ ही सूट करेगा। दोस्तों इसके अलावा एक और डिज़ाइन इसके अंदर अप्लाई किया जा सकता है। अगर सपोज़ इन दोनों चिमनी और होब ये दोनों के दोनों अपनी प्लेसमेंट चेंज कर दें, जैसे कि एट फीट वाली वॉल पे आपकी चिमनी प्लान की जा सकती है और सिंक जो है आपका वो टेन फीट वाली वॉल पे प्लान किया जा सकता है। तो अगर उस कंडीशन में आपके यहाँ पे इस डिज़ाइन को चेंज करना पड़ता है तो उसके लिए मैं एक दूसरा वीडियो और लेके आ रहा हूँ। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा मेरा वो उसके सेकंड पार्ट होगा और उसके अंदर आपको चिमनी एट फीट पे और सिंक जो है वो टेन फीट वाली वॉल पे आपको। दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा। वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा अगर आप इस चैनल पर नए आए हुए हैं, और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। दोस्तों अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी दोस्त, जानकार या रिश्तेदार के काम आ सकता है तो उसके साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आपने हमारे इस वीडियो को देखा सुना, इसके लिए बहुत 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 धन्यवाद।